अच्छा, अब जो अर्थ है, अर्थ के बारे में अगर मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताने की कोशिश करूं तो अर्थ असल में एक स्फेयर की तरह होता है, इसको स्फेयर कंसीडर करते हैं अर्थ को, ठीक है। अच्छा, अर्थ भी circular motion परफॉर्म करता है। आप याद रखिएगा, अर्थ के अंदर एक इमेजिनरी एक्सिल होता है, और अगर अर्थ की थोड़ी सी मैं आपसे ज्योमेट्री की बात करूं, अर्थ की थोड़ी ज्योमेट्री की बात करूं तो अर्थ का सेंटर होता है, और अर्थ के सेंटर के साथ ये जो मार्क हुआ हुआ होता है ना, ये ये वाला हिस्सा, ये इसको हम कहते हैं इक्वेटर। ऐसे ही बता रहा हूँ, आगे जाके ये सब चीजें आएंगी डिटेल में, तो आपको थोड़ा पता होना चाहिए। इसको इक्वेटर कहते हैं, इसको पोल कहते हैं। ये जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये पोल है और ये भी पोल है। अच्छा, अर्थ आपका रोटेट करता है, रिवॉल्व करता है, circular motion परफॉर्म करता है। अर्थ जो है वो रिवॉल्व करता है, ठीक है। अर्थ रिवॉल्व्स, अर्थ जो है वो रिवॉल्विंग होता है। तो अगर तो अर्थ रिवॉल्व करता है, अलीज़े आपने अभी ज्वाइन किया है और फरदान आपने अभी ज्वाइन किया है, तो थोड़ा सा बस सुन ले, मैंने अभी कुछ बात नहीं की है, लास्ट क्लास में यहाँ तक बात हुई थी ना, अभी मैंने सिर्फ अर्थ के बारे में थोड़ा बताना शुरू किया है कि अर्थ का ये इक्वेटर है और अर्थ के ये पोल्स होते हैं, नॉर्थ पोल साउथ पोल। और अर्थ क्या करता है, अर्थ अपने एक्सिल एक्सिस के ऊपर रिवॉल्व कर रहा होता है, यानी कि घूम रहा होता है इस तरीके से, ठीक है। तो हमें पता है भी
सर पोल की स्ट्रेट लाइन होती है।
जी बेटा,
पोल की तो स्ट्रेट लाइन बनती है ना?
आ, नहीं, ये एक्सिस थोड़ा सा टिल्टेड होता है अर्थ में ना, ये जो एक्सिस है ना जिसमें घूम रहा होता है, ये थोड़ा सा टिल्टेड होता है, ठीक है। तो हमें ये पता है कि अर्थ, हमें ये पता है कि earth rotates on its axis, और कितनी देर में कंप्लीट करता है अपने एक्सिस पे एक रोटेशन अर्थ, ये मेरे ख्याल से आपको सबको पता होगा। And completes, and completes one revolution, and completes one revolution in 24 hours और वन डे, यानी एक दिन लगता है अर्थ को अपने एक्सिस पे पूरा घूमने में, ठीक है, 360 डिग्री रोटेट करने में। तो हम अर्थ की angular velocity find out करते हैं, हम अर्थ की angular velocity find out करते हैं, ठीक है।
नूर आपने अभी अभी ज्वाइन किया है बेटा, वैसे रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा, मैंने अर्थ के बारे में बताना शुरू किया है। तो अर्थ अपने एक्सिस के ऊपर 24 आवर्स में रोटेट करता है, तो मैं अर्थ की Angular Velocity निकालना चाह रहा हूँ। तो अर्थ की जो Angular Velocity होती है या किसी भी चीज की Angular Velocity होती है circular motion में, उसका फॉर्मूला होता है 2 pi divided by capital T. अच्छा, कल भी मैंने बताया था कि टाइम पीरियड होता है कैपिटल टी का मतलब, और अर्थ का जो टाइम पीरियड होता है ना अपने एक्सिस पे, वो 24 आवर्स होता है। तो अब आप अगर अर्थ का ओमेगा निकालना चाहते हैं तो you will apply the formula 2 pi upon capital T. Capital T में आप क्या रखेंगे, 24, 24 आवर्स है तो हमें इसको सेकंड्स में चेंज करना है। और एक बात आज के बाद याद रखिएगा कि अगर आप आवर्स को चेंज करना चाहते हैं किसमें, सेकंड्स में, if you wish to convert hours into seconds, तो you must multiply by 60 and then multiply by 60 और multiply by 3600 in, in a single go. तो आप इसको 3600 से मल्टीप्लाई कर दें। Can I get the answer please? Earth की Angular Velocity बताएं, बड़ी आइकॉनिक वैल्यू है। आप इसको अगर गूगल पे भी सर्च करेंगे ना, what is the angular velocity of the earth, तो आपको आंसर फौरन एक मिनट में बता देगा वो। ओमेगा बताएं कितना। अच्छा, ये डब्ल्यू नहीं है, ये ओमेगा है। This is omega, this is omega and it is, and it's the symbol of, symbol of angular velocity. बताइएगा बेटा ओमेगा कितना आ रहा है, प्लीज कैलकुलेट भाई करें यार, मतलब कैलकुलेटर इस वक्त मेरे पास नहीं है, या आपने खुद ही करना पड़ेगा। कैलकुलेट करके आंसर बताएं यार। और ये आप क्या निकाल रहे हैं, Angular Velocity of अर्थ निकाल रहे हैं ऑन इट्स एक्सिस। जी आ गया आंसर 7.27 इंटू टेन की पावर नेगेटिव फाइव, ठीक है। तो आपने कहा सर 7.2 तो 7.3 कर देते हैं इसको इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, और इसका यूनिट हो जाएगा रेडियंस पर सेकेंड। तो ये हो जाएगा angular velocity of earth, angular velocity of earth.
on its on its axis, अपने एक्सिस के ऊपर। अच्छा भाई, कम है ज्यादा है, ये आप खुद देख सकते हैं कि ये एक बहुत छोटी वैल्यू है यार। ये जिसने बनाई है उसने पूरी कायनात बनाई है। ये वेलोसिटी कैलकुलेट की गई है by the great God, by अल्लाह सुबहाना व तआला। और ये इतनी छोटी वेलोसिटी है कि हम एक मूविंग प्लेनेट पे रहते हैं। हमें पता है कि हम जिस घर में हैं, हम जिस जगह पे बैठे हैं वो घूम रहा है, मगर फील नहीं हो रहा क्योंकि ये इतना डेड स्लो है। इससे थोड़ा सा भी ज्यादा होता ना तो हमारी डेली लाइफ फंक्शन नहीं हो सकता था। यानी आप किसी घूमती हुई चीज पे अपनी लाइफ को जी नहीं सकते थे स्टेबिलिटी के साथ, बहुत प्रॉब्लम होता है। तो ये खुद बहुत ज्यादा स्लो है, it's very very slow, very very slow. और होना भी चाहिए भाई, इसके ऊपर इंसान रहते हैं तो उनकी स्टेबिलिटी के लिए बहुत जरूरी है। अच्छा, लीनियर वेलोसिटी का फॉर्मूला मैंने कल क्या बताया था? लीनियर वेलोसिटी का फॉर्मूला था two pi R upon capital T, ये भी मैंने बताया था आपको, और एक और भी बताया था, v is equal to R omega भी बताया था, ठीक है। अच्छा, अब ये जो अर्थ है ना बेटा, अर्थ का जो रेडियस है, यार अब आप बोलेंगे सर आप ये कहाँ कहाँ से चीजें ला रहे हैं। भाई देखिए, अर्थ स्फीयर है तो अर्थ का रेडियस भी होगा ना, ये रेडियस ऑफ अर्थ है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये रेडियस ऑफ अर्थ है। अच्छा, अब रेडियस ऑफ अर्थ साइंटिस्ट ने, साइंटिस्ट, साइंटिस्ट जो है ना, साइंटिस्ट, उन्होंने कैलकुलेट कर दिया पहले ही, एक्सपेरिमेंट किया, क्या किया पता नहीं, कुछ किया, बस उससे उन्होंने कैलकुलेट कर दिया। और ये चीज हमारी डेटा शीट में गिवन होती है, डेटा शीट में गिवन होती है कि radius of earth is always 6.4 into ten की पावर 6 मीटर। अब आपने इस पे कोई डिबेट है ही नहीं, ये गूगल की वैल्यू है, ये गूगल पे दी हुई होती है, आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगी, फैक्ट है। जैसे आज तक आपने केमिस्ट्री वाले टीचर से नहीं पूछा होगा तो ये सर ये कार्बन का जो, अ, मास नंबर है वो आपके पास 12 क्यों होता है, कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 क्यों होता है, ऑक्सीजन का 8 क्यों होता है। भाई वो साइंटिस्ट ने कैलकुलेट कर लिया और आपको बता दिया और आपके लिए फैक्ट है। तो ये मेरे लिए एक फैक्ट है और डेटा शीट में गिवन होता है, यानी कि जो पेपर से पहले जो पेपर फा-, 4 आता है उससे पहले एक डेटा बुकलेट लगी हुई होती है, उसके अंदर ये वैल्यू लिखी हुई होती है, क्वेश्चन में नहीं लिखी हुई होगी। तो इसको यूज करके आप अर्थ की लीनियर वेलोसिटी भी निकाल सकते हैं। तो आपने फॉर्मूला लगाया 2 पाई आर की जगह रखा 6.4 इंटू टेन की पावर 6 और नीचे टाइम पीरियड रख दिया अर्थ का, वो होता है 2400, तो सॉरी 24 आवर्स, उसको इंटू 60 इंटू 60 कर दें, ठीक है। इससे आपके पास एक फॉर्मूला आ जाए, इसके, इससे आपके पास एक आंसर आ जाएगा। अच्छा, एक और तरीका क्या हो सकता था अर्थ की लीनियर वेलोसिटी निकालने का, वो है v is equal to R omega. ये मैंने कल पढ़ाया था, ऑलरेडी डिस्कस्ड।
Already discussed. ये मैं लिख रहा हूं इसके ब्रैकेट में क्योंकि हम ये कल डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, अब अगर आप v is equal to r omega से अर्थ की लीनियर वेलोसिटी निकालें तो अब r का मतलब है radius of earth which is always 6.4 into ten की पावर पॉजिटिव सिक्स, और लीनियर वेलोसिटी और angular velocity कितनी आ रही थी? 7.3 इंटू टेन की power minus five. Either by this method or this method you will acquire approximately the same answer. Please let me know the answer. Answer फरमाइएगा। जी बेटा आंसर बताएं प्लीज, आंसर बताने में थोड़ी कंजूसी नहीं करें, बताया करें। 465.4, तो यार दोनों से तकरीबन आंसर आ रहा है 470 मीटर पर सेकंड, 470 मीटर पर सेकंड। बेटा कोई मुझे सेकंड करेगा कि यही आंसर आ रहा है, नहीं आ रहा? हाँ भाई बताएं, आंसर यही आ रहा है, नहीं आ रहा?
जी सर, यही आ रहा है।
यही आ रहा है सबके पास, ठीक है। 465 आ रहा होगा, राउंड ऑफ कर दिया दो सिग्निफिकेंट फिगर में। ये पढ़ाने का मकसद है कि थोड़ा सा समझ आए भाई बच्चे को कि चल क्या रहा है, ठीक है। अच्छा अब एक चीज में और बात करते हैं थोड़ा सा समझाने के लिए आपको। भाई देखिए ये कोई पंखा है, पंखा देखा होगा आपने ना, पंखा, पंखा है ये, फैन जो आपका सीलिंग फैन होता है ना वो है ये। अच्छा अब इस सीलिंग फैन की ये ब्लेड्स है बेटा, ड्राइंग मेरी जरा बस ऐसी ही होती है थोड़ी, तो बस आप समझ लीजिएगा, इतना कोई खास मैं बना नहीं सकता इसको, बस को समझ लीजिएगा कि हाँ जी ये होता है कुछ इस तरह का। मैं कॉन्सेप्ट दे दूंगा आपको कि कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। ये पंखा है हमारे घर में लगा हुआ है कोई, ठीक है। अच्छा इसकी ब्लेड्स होती हैं फैन की ना, ये ब्लेड्स हैं। अच्छा अब इस ब्लेड पे ना मैंने बहुत गौर से सुनिएगा बेटा, ये बात जरा है उल्टी। ये ब्लेड है, इस ब्लेड पे एक पॉइंट है ए, इस ब्लेड पे एक पॉइंट है बी, इस ब्लेड पे एक पॉइंट है सी, एक इस ब्लेड पे पॉइंट है बिल्कुल बीच में ले लेते हैं डी।
ठीक है जी, ए बी सी डी, यहाँ पर एक पॉइंट है, इसको कह देते हैं डी, डी ऊपर बना देता हूँ। अच्छा, अब आप जरा मुझे सोच के बताएं कि इन सारे पॉइंट्स की कौन सी वेलोसिटी सेम होगी और इन सारे पॉइंट की कौन सी वेलोसिटी डिफरेंट होगी। We have two velocities, omega, omega is called angular velocity, omega is called angular velocity and v is called a linear velocity. बेटा बताइए इसमें से इसकी कौन सी वेलोसिटी सेम होंगी सारे पॉइंट्स के लिए? सोच के बताएं, इनबॉक्स में बताएं। और आप ए टू के स्टूडेंट हैं माशाल्लाह, पूरे पाकिस्तान में कैम्ब्रिज के सबसे सीनियर स्टूडेंट, तो थोड़ा सा सोच के बताएं, भले इनबॉक्स में बता दें, चैट पे बता दें मुझे कि किस क्या लग रहा है आपको। और ओमेगा का फॉर्मूला अपने दिमाग में रख के बैठिएगा। ओमेगा का फॉर्मूला होता है two pi upon capital T, ठीक है, और लीनियर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है two pi R upon capital T, या लीनियर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है v is equal to R omega. क्या लग रहा है आप लोगों को भाई? अगर ये वाला पॉइंट यहाँ पे जीरो सेकंड पर है एंगुलर, ठीक है, अगर ये वाला पॉइंट यहाँ पे जीरो सेकंड पर है तो ये क्या करेगा, ये घूम के घूम के घूम के वापस आएगा इधर सपोज चार सेकंड में। तो ये वाला पॉइंट भी क्या करेगा, घूम के छोटा circle बनाएगा और वापस आएगा इधर चार सेकंड में, और ये वाला पॉइंट भी वापस आएगा घूम के इधर चार सेकंड में, और ये वाला पॉइंट भी घूमता रहेगा अपनी जगह पे चार सेकंड में, ठीक है। मगर याद रखिएगा बेटा, हर पॉइंट की, हर पॉइंट की angular velocity same है, एग्जैक्टली रेडियस का फर्क है इसके अंदर। तो हम ये कह सकते हैं here, here every point has, every point has same angular but different, but different, different linear velocities. देखें ना, circle बड़ा है ना यार, आप ये देखें, आप ये देखें भाई, ए पॉइंट जो है ना वो बड़ा circle कवर करके वापस आएगा, बी पॉइंट छोटा circle कवर करके वापस आएगा, सी पॉइंट उससे छोटा circle कवर करके वापस आएगा, और डी पॉइंट तो कोई circle ही नहीं बना रहा। अगर मैं खुद, आप सोचें कि अगर मैं खुद जाके डी पॉइंट पे खड़ा हो जाऊं तो ये ऐसे घूमूंगा मैं अपनी जगह पे जैसे कोई सालसा डांस नहीं कर रहा होता, एक पैर के ऊपर खड़े हो गई घूमे जा रहा है अपनी जगह के ऊपर सिर्फ। तो इस पॉइंट की लीनियर वेलोसिटी जीरो होगी डी पॉइंट की। D point, D point lies over, lies over the point of rotation, point of rotation. So object there has, has zero, has zero linear velocity, has zero linear velocity. उसकी कोई लीनियर वेलोसिटी नहीं है, वो वहीं पर ही खड़ा रहेगा, उधर ही खड़ा रहेगा, उधर ही चलता रहेगा। वो कोई circle कवर नहीं कर रहा, वो circle में नहीं, वो circle नहीं समझे, ऐसे अपने पॉइंट के ऊपर घूमता जा रहा है बस। जैसे एक पिन नहीं होती एक पॉइंट के ऊपर ही रोटेट करती है, जैसे जूसर की पिन होती है या किसी एक पॉइंट के ऊपर ही रोटेट करती रहती है, इस तरह का कॉन्सेप्ट है ये। अच्छा बेटा, अब थोड़ा सा ना ध्यान दीजिएगा, अब एक बात कर रहा हूं थोड़ी भारी और बाउंसर वाली बात, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा बात के ऊपर। इसको मैं जितना अच्छा बनाने की कोशिश करूं मैं बना लेता हूं इसको। ये अर्थ है भाई, ठीक है, अर्थ है, थोड़ा क्लियर कट बनाया अर्थ को मैंने यहाँ पे। अच्छा, आपकी आसानी के लिए फिलहाल ये मान लेता हूं मैं कि आपके पास जो है वो एक्सिस इसका बिल्कुल मिडिल में है, ठीक है, just assuming that axis in the middle, assuming, assuming axis in middle. थोड़ा साथ दीजिएगा, समझिएगा बात को, ठीक है। अच्छा, अब ये सेंटर होगा इसका, कहीं अंदाजे से ही मार्क किया है, सेंटर होगा, ठीक है। अच्छा, ये इस एक्सिस के ऊपर ना ऐसे यूं घूम रही है अर्थ, इस तरह से रोटेट कर रही है अपने एक्सिस के ऊपर, ठीक है। यार बेटा मेरी बात पे गौर करिएगा, प्लीज गौर करिएगा, मुश्किल बात है थोड़ी सी। आप लोग जो है ना, आप लोग कहाँ रहते हो, हम लोग कहाँ रहते हैं, मैं कहाँ रहता हूँ, आप लोग कहाँ रहते हो, हम लोग रहते हैं सरफेस ऑफ अर्थ पे। ये जो एरिया है ना, ये, ये वाला, ये कहलाता है सरफेस ऑफ अर्थ, यानी हम अर्थ के अंदर घुस के नहीं रहते, हम लोग सरफेस ऑफ अर्थ पे रहने वाले लोग हैं। We live on the surface of earth, ठीक है। अच्छा, अब सरफेस ऑफ अर्थ पे एक बंदा यहाँ पे रहता है, इस बंदे का नाम है ए। ये ए वाला बंदा जो है वो सरफेस ऑफ अर्थ पे इधर रहता है, ठीक है। अच्छा, बी वाला जो बंदा है वो सरफेस ऑफ अर्थ पे यहाँ रहता है। अरे भाई ऐसे ही है ना, मतलब पाकिस्तान उसके बराबर में इंडिया, चाइना, इस तरह से ही है ना कुछ सीन। और एक बंदा यहाँ पे भी रहता होगा पोल पे। सी एक बंदा है जो पोल पे रहता है। बेटा now please listen very carefully, what is radius? Maths का रेडियस बेटा बहुत क्लियर बात करूंगा, मैथ्स का रेडियस और physics का रेडियस अलग अलग है। मैथ्स का रेडियस, physics का रेडियस अलग अलग है। इसमें A, B and C all have same, all have same. भाई देखिए ये वाला घूम के बेचारा इधर आ जाता है, यूं घूमता होगा ये ऐसे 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 घूमता होगा और फिर घूम के वापस इधर आ जाता है। ये वाला भी यूं यूं यूं, यूं घूमता होगा और घूम के इधर ही वापस आ जाता है। मगर ये वाला बंदा अपनी जगह पे ही रहता है सिर्फ, ये कहीं ऐसे circle काट के वापस नहीं आता, ये बस अपनी जगह पे ही रहता है खाली ना, ये कहीं पर भी से भी घूम फिर के इस तरीके से वापस नहीं आता, ठीक है ना। अच्छा, अब A, B and C all have same angular velocity, ठीक है जी, हम सबकी angular velocity same है। भाई आप लोग कोई भले इस्लामाबाद में रहता हो, कोई कहीं पे भी रहता हो, कोई कनाडा में, अमेरिका में रहता हो, सऊदी अरब में रहता हो, सबकी angular velocity same है। हर बंदा जो सरफेस ऑफ अर्थ पे रहता है उसकी angular velocity same है। अगर वो इस वक्त जो है वो जीरो आवर्स पर इधर है तो फिर पूरा ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद भी वापस इधर ही मिलेगा मुझे, इस तरह से, ठीक है। Now what about their linear velocity? इसका जो रेडियस है वो ये है, इसका रेडियस जो है वो ये है। ओके, ब्लंडर, बहुत बड़ा ब्लंडर, बहुत बड़ा कॉन्सेप्चुअल ब्लंडर जो बच्चे करते हैं कि वो समझते हैं कि जो मैथ्स का रेडियस है वही physics का रेडियस है। नहीं, मैथ्स में जो रेडियस होता है भाई, मैथ्स में रेडियस का मतलब है कि सेंटर से लेके, अगर मैं बी का मैथमेटिकल रेडियस देखूं ना तो बी का मैथमेटिकल रेडियस कुछ और है, बी का मैथमेटिकल रेडियस ये बन रहा है, ये याद रखिएगा ब्लू वाला जो है ये मैथमेटिकल रेडियस है। मगर physics में रेडियस का मतलब कुछ और है। Physics में रेडियस का मतलब है perpendicular distance from point of rotation. ये जो लाइन बनाई है ना मैंने बीच में, आपको जो नजर आ रही है, ये जो लाइन बनाई है, ये लाइन कहलाएगी पॉइंट ऑफ रोटेशन। ये लाइन कहलाएगी क्या? पॉइंट ऑफ रोटेशन, इसको कहेंगे पॉइंट ऑफ रोटेशन। तो perpendicular distance from the point of rotation is basically called radius in physics. In physics मैं लिख रहा हूं, बड़े क्लियर अल्फाजों में लिख देता हूं, in physics Radius is different compare to compare to mathematical radius, compare to mathematical radius, it is perpendicular, it is perpendicular distance, distance, it is perpendicular distance from axis, यानी axis के साथ perpendicular distance। तो अगर कोई बंदा इधर रहेगा ना, इधर इधर रहता होगा, कोई डी बंदा रहता है इधर, तो भाई इसका जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इसका जो रेडियस होगा ना वो ये होगा आर डी। तो आर ए ये है, आर बी ये है और आर सी जीरो है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास जो बंदा पोल पे रहता है, जो बंदा अर्थ के पोल पे रहता है, उसका Angular Velocity तो एग्जिस्ट, एग्जिस्ट करता है, बट लीनियर वेलोसिटी जीरो होता है। आप याद रखिएगा, a person, a person living, a person living on the pole, a person living on the pole has no linear velocity but has, but has angular velocity. बेटा physics का रेडियस और मैथ्स का रेडियस अलग-अलग होता है।
सर
जी बेटा दानियल,
इसका रेडियस जीरो कैसे है आरसी का?
असल में पॉइंट ऑफ रोटेशन के साथ ये खड़ा हुआ ही पॉइंट ऑफ रोटेशन के ऊपर है, तो उसका तो कोई परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही नहीं है। मैं यही तो बता रहा हूं कि radius is the perpendicular distance taken from the point of rotation, and for your knowledge this bold line, ये बोल्ड लाइन बनाया था यार, और बोलो, this bold line is a point of rotation for the earth. मैं यही तो कह रहा हूं कि मैथमेटिकल रेडियस में और मैथमेटिकल रेडियस में और physics के रेडियस में फर्क होता है। मैथमेटिकल रेडियस में और physics के रेडियस में डिफरेंस होता है। physics में मैथमेटिकल रेडियस यूज नहीं होता। ऐसे नहीं है कि आप बस बोल देंगे कि ये मैथमेटिकल रेडियस है, इसको हम ले लेंगे इस तरह से, ऐसे नहीं है। देखिए दानियल, समझ आई बात?
जी सर।
I repeat again, physics का, जी बिल्कुल वही रिपीट कर रहा हूँ।
वैसे ये लाइन है ये इसलिए शो कर रही रोटेशन को तो यहाँ से परपेंडिकुलर।
आई रिपीट अगेन, physics का रेडियस अभी मैंने अज्यूम किया हुआ जस्ट आसानी के लिए कि बिल्कुल बीच में रोटेट कर रही है अर्थ ना, तो पॉइंट ऑफ रोटेशन या एक्सिस ऑफ रोटेशन के साथ जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है that is called radius in physics. Mathematical radius इसका ये होगा, मगर physics का रेडियस एक अलग चीज है। तो अपने जहन में रखें कि पोल पे इसकी लीनियर वेलोसिटी जीरो होगी इस बंदे की। ठीक हो गई बात बेटा यहाँ तक। अच्छा अब हम एक काम करते हैं, थोड़ा सा हम अभी मैं आपको खिला रहा हूँ इसके अंदर ना, है तो सारे कॉन्सेप्ट पेपर में आने वाले, मगर मैं चाह रहा हूँ थोड़ा आपका दिमाग खुले, अभी काफी दिनों से आप लोग पढ़ वढ़ नहीं रहे थे तो। अच्छा अब हम एक थोड़ी सी <clears throat> एक बात करते हैं। मेरे पास ना बेटा सन है, बड़ा सा सन है। अब आप कहेंगे छोटा ही है, मगर बस समझे ये सन है यार, बस मान लें इसको, ये सन है, ठीक है, ये सन है। अच्छा इस सन के साथ थोड़ा दूर, थोड़ा तो नहीं खैर बहुत ज्यादा दूर, थोड़ा तो नहीं खैर बहुत ज्यादा दूर एक छोटा सा अर्थ है। तो किस शेप का बना दिया, हाँ, इस सन से बहुत ज्यादा दूर, पता नहीं कितना दूर, एक छोटा सा, एक छोटा सा अर्थ है। पता नहीं क्या पिक हो रहा है, एक मिनट में बना रहा हूँ, ये लग रहा है कर भी आए, खैर मैं हाथ से बना लेता हूँ ऐसी। हाँ इससे जो है वो थोड़ा सा दूर, बल्कि बहुत ज्यादा दूर एक छोटा सा, छोटा सा अर्थ है। आप याद रखिएगा सन के मुकाबले में ना अर्थ का साइज बहुत ज्यादा छोटा है। अच्छा इतना आप लोग जानते होंगे मेरे ख्याल से, आपको कहीं ना कहीं आपने बचपन में पढ़ा होगा कि अर्थ जो है वो सन के सराउंडिंग में, सन की सराउंडिंग में एक ऑर्बिट के अंदर, ऐसे एक ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व करता है, ऐसे एक ऑर्बिट के अंदर घूमता है, ठीक है। अच्छा अब अर्थ अपने, अब ये बचपन की बात है यार, अर्थ अपने ऑर्बिट में जब घूमता है तो सीजन्स बदल जाते हैं, मौसम बदल जाते हैं, दिन सर्दी गर्मी में बदल जाता है, खिजा बहार, ऑटम, स्प्रिंग, ये होता है इससे ना। और जब अपने एक्सिस में घूमता है तो उससे दिन और रात बदल जाते हैं, ये आपको पता होगा। अर्थ को अपने, अपने ऑर्बिट में घूमने में around the sun, in the surrounding of sun 365 दिन लग जाते हैं या पूरा एक साल लगता है।
पूरा एक साल लगता है, ठीक है। अच्छा, अर्थ की, <clears throat> अर्थ का यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस मैं अगर बोलूं तो ये रेडियस कहलाएगा अर्थ का, ये कहलाएगा radius of earth, radius of earth in its, radius of earth in its orbit around, orbit around sun, ठीक है जी। सन के ऑर्बिट में ये उसका रेडियस कहलाएगा सन का, सॉरी अर्थ का एक रेडियस जिसपे घूम रहा है ये, ठीक है। अच्छा, अब अर्थ की Angular Velocity आप निकाल सकते हैं in its surrounding of sun, in its orbit आप निकाल सकते हैं अर्थ की Angular Velocity कैसे निकलेगी, 2 पाई अपॉन कैपिटल टी। अब आपको दिया हुआ कितना है, 365 दिन दिए हुए, तो इसको 24 से मल्टीप्लाई करेंगे तो घंटों में चेंज हो जाएगा, आवर्स में, इंटू 60 और इंटू 60 करेंगे तो ये सेकंड्स में चेंज हो जाएगा। तो अब जो आप ओमेगा निकालेंगे ना, निकाल के पहले आंसर बताएं फिर बताऊंगा ये क्या है। ओमेगा निकालें, शाबाश शाबाश, ओमेगा निकालें। बिल्कुल वही रिपीट कर रहा हूँ, आई अच्छा निकाल लिया भाई आप लोगों ने, तो ये आ रहा है टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। प्लीज यार आप लोग थोड़ा सा देखिएगा, आप लोगों के पास भी यही आ रहा है, टू इंटू टेन की power minus seven almost. Unit हो जाएगा रेडियंस पर सेकेंड, और ये है Angular Velocity of अर्थ। अब आप बोलेंगे सर अभी तो आपने Angular Velocity निकलवाई थी ऊपर। ओ भाई अल्लाह के बंदो, वो जो वेलोसिटी थी वो अपने एक्सिस पे थी, ये अपने एक्सिस पे थी, ऑन इट्स एक्सिस, उसके लिए टाइम पीरियड 24 आवर्स रखा था, और ये है Angular Velocity of earth in its orbit around sun, in its orbit around sun.
ठीक है ठीक है जी, ये बात क्लियर हो गई। अच्छा अब हमें निकालनी है अर्थ की linear velocity in its orbit around sun. उसके लिए फॉर्मूला है v is equal to r omega. अच्छा आर तो पता ही नहीं है, आर तो इस डिस्टेंस को बोलेंगे ना हम, आर तो हमें पता ही नहीं है। तो अब देखिए मैंने आपको एक इंफॉर्मेशन दे दी, बेटा बहुत गौर से सुनेंगे, कि सन से जब लाइट निकलती है ना बेटा, जब सन से लाइट निकलती है, हमें पता है कि हमारी जमीन को रोशन करने वाली लाइट सन से आती है, तो सन से जो लाइट निकलती है ना वो निकलती है three into ten raise to the power eight metre per second की स्पीड से, और वो अर्थ तक पहुंचने में 500 सेकंड लेती है। Light reaches, light reaches earth from sun, from sun in 500 seconds, 500 second में आती है। यानी सन से जब लाइट चलती है ना और अर्थ पे पहुंचती है तो उसमें 500 सेकंड लगते हैं। अब आप बोलेंगे सर ये फजूल की बातें क्यों है यहाँ पे, तो भाई इससे हम सन के सेंटर से लेके अर्थ के दरमियान का ये रेडियस फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि स्पीड बराबर होता है किसके, डिस्टेंस अपॉन टाइम के। स्पीड बराबर होता है किसके, डिस्टेंस अपॉन टाइम के। इधर डिस्टेंस जो है वो आर है, तो आर हो जाएगा स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम के बराबर। तो अर्थ से अर्थ तक लाइट आती कितनी स्पीड पे, थ्री इंटू टेन की power eight multiply by five hundred. तो ये जो बीच का डिस्टेंस है ना, ये आप निकाल सकते हैं इससे। तो आपने क्या करा, आर की जगह पे रखा क्या, थ्री इंटू टेन की पावर एट, फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और फिर ओमेगा, ओमेगा कितना आ गया, टू पॉइंट जीरो इंटू टेन की पावर नेगेटिव सेवन। कोई ओमेगा कंफर्म कर देगा मुझे कि ओमेगा इतना ही आ रहा है, क्योंकि एक ही आंसर आया, आप लोग सब निकालें तो जरा रिलायबल रहेगा। जी बेटा वी का आंसर भी बताएं और ओमेगा का आंसर भी बताएं। और बेटा ओमेगा का आंसर भी कंफर्म कर लेते हैं। हाँ सही है, 1.99 ना नूर, तो बेटा वो 2.0 हो गया इंटू टेन की power minus seven radian per second, ठीक है। तो ओमेगा तो कंफर्म हो गया, इस पे, इस पे इस, ये कंफर्म हो गई बात। अब आप लीनियर वेलोसिटी निकाल लें, और अब आप बोलेंगे sir linear velocity of earth तो आपने ऊपर ही निकलवा दी, मगर वो linear velocity of earth on its, on its axis थी। ये linear velocity of earth in its orbit around the sun है। तो ये वाला वी का आंसर भी बताएं। वी का आंसर 3000 आ रहा है, आप लोग सारे कंफर्म कर देंगे भाई मुझे, ये तकरीबन 3000 आ रहा है। और ये क्या है, linear velocity of earth in its, in its orbit around the sun. अच्छा, आज ये examples पढ़ाने का मेरा मकसद ये था कि आपका ना थोड़ा सा इंटरेस्ट लेवल आ जाए इसके अंदर के यार 30,000 आ रहा है या 3,000 आ रहा है। अब आप लोग बताएं भाई ये 3 आ रहा है या 30 आ रहा है, ये आप लोग निकाल के बताएं भाई मुझे, प्लीज कंफर्म करें यार, कोई एक दो बच्चे निकाल लें, कंफर्म हो जाएगा। मेरा 30,000 आ रहा है, रोमान 30 आ रहा है, 30 आ रहा है, 30 आ रहा है, ठीक है लीजिए 30 आ रहा है, तो ठीक है, इट्स 30,000। वेल कैलकुलेशन इज मोर इंपॉर्टेंट कि हम करेंगे कैसे इसको, ठीक है। तो linear velocity of earth in its orbit around the sun, इससे भी मैंने आपको बिल्कुल बेसिक सी बातें बताई हैं आज भी, ताकि थोड़ा सा, थोड़ा सा इंटरेस्ट डेवलप हो जाए इसके अंदर, ठीक है। तो बस आज की क्लास यार।